हेलो फ्रेंड्स स्वागत है सभी का डिजिटल तयारी पर मेरा नाम है चितन पारिक आरे सगरवाल की हिंदी वाली किताब हम सवाल कर रहे थे उसके अंदर चक्टर चल रहा है टाइम एंड डिस्टेंस ठीक है पार्ट हम सुरू करेंगे पार्ट नमबर पांच चार पार्ट अच्छे सवाल उसके अंदर आये हैं बिल्कुल बेशिक से सवाल सुरुआत हुए फिर दीरे लेवल बढ़ते वे चल रहा है ठीक है तो अगर आपने वह नहीं देखे हैं जरूर देखना बहुत ही अच्छी अच्छी सी वहां पर ट्रिक्स आपको देखने को मिलेगी शु कह रहा है कि एक कार सहर वाई से सहर जेड की दूरी 60 किलोमेटर परती गंटा की गती से तथा सहर जेड से सहर वाई की दूरी 65 किलोमेटर परती गंटा की गती से तैय करती है तो कार के ओसत गती कितनी यह ग्याद करना है यह कार है जो पहले एक से जेड गई पहले कहा गई y से z गय थी, z से y वापिष आई, distance पहले 6 से गय थी, और 65 से आई है, distance तो same है दोड़ना ही case में, और मैंने आपको बता रह шир clues है, initial parts के अंदर कि जब भी distance same हो, एक distance travel हो रही है, जाना और आना, तो इस case में average speed निगालने के लिए direct आपको यह formula यूज़ करना है, कौन सा, 2xy upon x plus y, ठीक है, अब यह क्यों आया, यह हम discuss कर चुके हैं previous part के अंदर, ठीक है, अब हम सीधे apply करेंगे इसको, क्या करना है, तो यह कर लो 2 into 60 into 65, divide में x plus y, तो 60 और 65 का योग कितना होगा, 125 होगा, य 5 से काट लो 12 वार में, 5 से काट लो 25 वार में, 5 से काट लो 5 वार में, 5 से काट लो 13 वार में, सही है क्या, उसके बाद में क्या आएगा, इनको गुणा कर रहते हैं पहले तो, ठीक है, 12 into 12 कितना होता है, 144, 144 और एक बार और उसके अंदर 12 add कर लेंगे, तो 156 हो जाएगा, 156 इंटू 2 करना है 156 इंटू 2 किता आएगा 12 यह एक 10 11 एक यह आजाएगा 3 312 इसमें लगाना है हमें 5 का भाग यह हो गया हमरा अंसर देख 3 12 बटा 5 करना है simple calculation कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा हूँ ठीक है अब यहाँ पर बाग लगा लिया 6 बार में और उसके बाद एक आगे चला गया तो उसके बाद 2 बार में और फिर 0.4 बार में क्या अंसर हो गया 62.4 किलोमेटर परती गंटा यानि option C ठीक है simple सवाल है यह बढ़ते हैं आगे अगले सवाल की और देखो क्या है अगला सवाल आपके सामने एक व्यक्ति एक खड़ी हुई बस को 18 सेकंड में पार करता है यदि बस 4 सेकंड में खंबा पार करती है तब बस तथा उस व्यक्ति की गतियों का अनुपात गयाद करू ठीक है एक तरफ व् बाइवन समझना है कि इस तैप के सवालों में हमेशा आदमी की गति को नेगलिजिबल मानना है यह मान के चलना है कि आदमी को जीरो लेंट का है ठीक है मतलब उसकी विड़्त है बस जरूर कुछ ना कुछ लंबी होती है तो बस की लंबाई यहाँ पर कुछ ना कुछ मान दरता है मान लो यह बस पड़ी है यहाँ पर देखो यह बस पड़ी है एक्सलेंट की यह बस है ठीक है यह बस है और एक्सलेंट की बस है यहाँ पर इसको टंक से बना देते हैं यह बस बना दी यहाँ पर यह इसके चक्के बना दी है चाहिए यह बस है अब यहाँ पर क्या यहां से दोड़ना शुरू किया फिर दोड़ते दोड़ते वो यहां पर आया और यहां से जैसे आके जाएगा तब वो जाके बस कवर होगी इसका मतलब क्या है कि जब उस व्यक्ति ने बस को पार किया इसका मतलब उस व्यक्ति की स्पीड निकालना चाहूं उस व्यक्ति की गति निकालना चाहूं, तो गति का formula क्या होता है, distance upon time होता है, distance कितनी travel की व्यक्ति ने, जितनी bus की लंबई है, यानि x, और बटा में कर देंगे time, time कितना लगा, 18 second का, तो यहाँ पे लिख लो 18, यह है speed हमारे पास किसकी व्यक्ति की, अब हम बात करते हैं, bus की spirit की, bus के बारे में क्या information दे रहती है, तो आगे देखे रहा है सवाल, कि यदि bus 4 second में एक खंबे को पार करती है, अब देखना यहाँ पे, इस बार अब यह आदमी अटा रहा हूं यहाँ से, इस बार अब यह बस चल रही है, ठीक है, अब इस बार यह बस चल रही है, यहाँ पे माल लो कहीं पे एक खंबा है, ठीक है, यहाँ पे कहीं पे खंबा है इस खंबे को यह बस पार कर रही है, तो यह मैंने time and distance का, इंगलिस वाल वर्जन आपको जब करवाया था, problems on train के भी हमने सवाल किये था, वहाँ पे अगर आपने उदेखा है, अगर इंगलिस वर्टन आपने देखा यह बहाँ पे ऐसे खहुप सारे सवाल हमने किये था कि जब भी कोई बस किसी खंबे को पार करती, इसका मतलब खुद के लंबा ही पार करती है, ठीक है तब तक की बस का back portion इसको cover ना कर ले इसका मतलब बस ने कितने distance travel की जितने उसकी कुद की लंबाई है आई बात समझ में तो इसका मतलब बस ने भी exit tag किया है कितने समय में चार सेकंड में तो यह लिखने चार सेकंड यह आगई हमारे पास बस की गती है ठीक है अगर आप चाह तकड़ी प्रक्टिस जाएगी English language की problem आपको नहीं रखनी है क्योंकि वहाँ पर हर सवाल में Hindi में भी explain करता हूं साथ ठीक है तो आपको आपको आसान इससे समझ में आ जाएगा इसके अलावा problems on train वाला topic भी करा रखा है वो भी जरूर देखना तो वहां से train वाला जो concept होते आदमी की कती कितनी x बटा 18 इस ratio को simplify करना है x x तो काट लो ठीक है दौनों और मैं क्या करता हूं 36 से गुणा कर देता हूं दौनों और मैं क्या करता हूं 36 से गुणा कर देता हूं ताकि यह जो fraction है 4 और 18 यह हट जाए 18 और 4 calcium लिलो फुल मिला कर यह करना ठीक है तो इसको का तो यह दो बार में खटी है तो क्या ratio निगल कर आया नौन पार दो निगल कर आया इसका मतलब option a क्या हो गया हमारा correct answer ठीक है बढ़ते हैं आगे हमारे अगले सवाल के और देखो क्या है next question तो अगला सवाल है देखो दो सहर a तथा b एक दूसरे से 500 किलोमेटर की दूरी पर है एक रेल गाड़ी प्रातह 8 बजे a से b की और सितर किलोमेटर परते ही गंटा की गती से चलना शुरू करती है दस बजे एक अन्य रेल गाड़ी b से a की और 110 किलोमेटर परते ही गंटा की गती से चलना शुरू करती दौनों गाडियां अपस में कब मिलेंगी ये आपको find करना है बहुत ही important सवाल है काफी वार exam के अंदर आते हैं SSC के अंदर कूब वार आ चुका है ये सवाल इस type के सवाल इस कला और railway के अंदर भी आ रखा है और banking के अंदर भी पहले आते देश type के सवाल अभी भी आ सकते हैं प्री लेबल में अब इसको सवाल करना है यहां पे तो A और B मालो ये दो सहर है 500 किलोमेटर दूरी पर ये दोनों सहर अपस में A से एक रेल गाड़ी रवाना हुई 8 बजे 8 बजे रवाना हुई ठीक है 8 AM और किस स्पीड से रवाना हुई 70 किलोमेटर परते गंटा से रवाना हुई ठीक है उसके बाद 10 बजे रवाना हुई एक दूसरी रेल गाड़ी 10 बजे सुबह 10 बजे B से A के लिए 110 किलोमेटर परते गंटा की रवतार से 110 km प्रती गंटा से इस तरफ रवना हुई है, अब यहां पर एक चीज देखोगी कि 8 बजे ये ट्रेन रवना हुई है, ये वली ट्रेन थोड़ी लेट रवना हुई है 10 बजे तो जब ये ट्रेन रवना होगी, 2 गंटे बाद रवना होगी ये तो इसके तो 2 गंटे में ये तो कुछ आगे आ चुकी होगी जब तक 10 बजेंगे तब तक तो ये ट्रेन तो थोड़ी चल चुकी होगी है या निये कितनी डिस्टेंस ट्रावल कर लेकि 2 गंटे में तो जब तक 10 बजेंगे तब तक ये वाली ट्रेन 140 किलोमेटर कर चुकी होगी क्योंकि इसकी स्पीड कितनी है 70 किलोमेटर पड़ती गिंटा है या निए अब 10 बजे है ये ट्रेन यहां से रवना होगी और ये वाली ट्रेन अभी यहां पर है अब इनको 10 बजे के बाद में वो यहां पर कहीं पर रास्ते में मिलेगी इतने से रास्ते में मिलना है अगर time find करना है हम तो time का formula क्या होता है distance upon speed होता है अब यहां पर distance और speed दौन और relative speed और relative distance का मिलेंगी relative distance का मतलब क्या है दौनों की बीच में gap कितना है तो 500 में से 140 कवर होई चुका है पीछे कितना gap बचा 340 का मतलब यह 340 कवर करना है ठीक है और यह 340 किलोमेटर सौरी 307 यह 360 किलोमेटर का gap कवर किया कि इसने दौनों ट्र connection होता है तो सपेक्स गती कैसे निकालते हैं जोड कर निकालते हैं तो 110 और सित्तर कुल मिलाकर कितने हो गए 180 यहां पे लेकलो 180 160 को 180 किती बार में काट लेगा दो बार में काट लेगा इसका मतलब दो गंटे बाद वो मिल जाएगी मतलब 10 बजने के दो गंटे बाद वो दौनों गाड़िया आपस में मिल जाएगी तो 10 बजे के बाद में दो गंटे और इसका मतलब क्या हो गया दो फैर के बारा बज़ गए तो हमारा option B क्या हो गया correct answer हो गया ठीक है I hope अच्छी तरीके से आपको सारे सवाल समझ में आ रहे हैं और एक-एक सवाल आप try जरूर कर रहे हैं अगर आप try नहीं करोगी तो कोई भी फाइदा नहीं मिलने वाला अगर आप मस्तिश बैठ के देख रहे हो इसको पिलंग के उपर बैठ के सब्सक्राइब पैन कॉपी लेके एक-एक सवाल रगड़ोगे तो ये दिमाग में fit होने शुरू होंगे सब्सक्राइब अब समझते तो वही दूरी तैय करने में आदा घंटा कम लगीगा तो कार की दीमी गती कितनी है ये आपको ग्याद करनी है समय मागे सवाल सिम्पल सी लेंगवेज में लिखा है क्या करना यां पर एक कार कुछ दूरी को साड़े चार गंटे में तैय कर लेती है कितने देर में तेय कर ली थी अब हो क्या करती है कि अपनी गती x प्लस 5 कर लिया उसने और time उसको आदा गंटा कम लग रहा है मतलब अब उसको केवल 4 गंटा ही लग रहा है तो मैं क्या करता हूँ time into speed distance आ गया time into speed फिर से distance आ गया दोनो इस distance को equal रख लू क्योंकि दोनों ही cases में distance तो equal है तो इसको क्या कर लेते हैं दोनों को गुणा कर लेते हैं 4.5 को अगर मैं सरल बिन में बदलता हूँ तो ये कितना हो गया 9 बटा 2 हो गया तो 9 बटा 2 into x कितना हो गया 9x by 2 ये आ गई यहां के distance और इन दोनों का गुणा कर लिया तो ये किता आ जाएगा 4 into x plus 5 अब इसको solve करके x की value हमें निकालनी है और वही हमारा क्या होगा correct answer बरोगा ये बोला है ना दीमी गती कितनी है मतलब x ही पुछा आपको इसको solve कर लेते हैं ये जब इसके साथ multiply होगा तो 4x plus 20 आएगा और फिर ये 2 भी इसके साथ multiply होगा तो क्या हो जाएगा 9x तो यूं को यूं रखता हूँ 4x into 2 कितना हो गया 8x 20 into 2 कितना हो गया 40 यहां पर ये 8x इदर आएगा तो क्या है आएगा 9x minus 8x यानि x और ये किसके बराबर हो गया 40 के बराबर हो गया यानि 40 किलोमेटर पर आवर option B क्या हो गया हमारा correct answer पर हो गया ठीक है बढ़ता है देखो हमारे अगले सवाल क्या और गया है next question अगला सवाल आया है हमारे पास में कि एक किसान 61 किलोमेटर की दूरी को 9 गंटे में तै करता है ठीक है वहाँ आंसिक रूप से 4 किलोमेटर परती गंटा की दर से पैदल तथा 9 किलोमेटर परती गंटा की दर से साइकल द्वारा तै करता है तो पैदल तै की गई दूरी कितनी है यह आपको ग्यात करना है अई बात समझ में वह यह किसान है वह कुल मिलाकर 61 किलोमेटर की दूरी है नौ गंटा में ट्रैवल कर लेता है अब वो थोड़ी-3 देर में करता है पहले यह पैदल चलता है 4 किलोमेटर पte गंटा से और फिर थोड़ी देर बाद वो चलता है, 9 km प्रती गंटा से cycle के उपर, तो आपको दोने cases में distance निकालनी है, कितनी कितनी distance है, तो distance का formula क्या होता है, तो distance का formula होता है, speed into time, तो distance का formula क्या हो गया, speed into time हो गया, प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् गुटि स만ध इस पिजिक करना है अब पैदल चलने वाली दूरी निकाल ली तो निकाल ने हैं क्या प्राब्लम में ऐसकुल निलाए के 9 गंटे लगाएं तो पीछे 8-2 की गंटे साइकल पर लगे होंगे, तो 9 माइनस T गंटे साइकल पर लगे, और इस टाइम को जब मैंने साइकल की स्पीड से मुल्टिप्लाइ करा लिया तो यह हमें cycle द्वारा तय की की कई दूरी मिलगी है यह pedal तय की करी है hya cycle द्वारा तय की के दूरी यह होगे x8 के बराबर कि इसको solve करके पहले टि निकाल लो अगर टि 58 कि अगया तो हम यह भी निकाल लेंगे charging कि पैदल कितिया दूरी तय की है 40 आइमारा माइनस 9T किता आएगा माइनस का 5T माइनस का 5T जब इस तरफ आएगा तो किता हो जाएगा प्लस का 5 यह 61 जब माँ उस तरफ भेज दो तो 81 में से 61 जाएगा तो किता आएगा 20 यहां सम देख सकते हैं T की value कितनी आ रही है 4 आ रही है 20 by 5 T की value कितनी आ गई 4 आ गई यह सवाल आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुका है सबसे सही तरीका है यह कोई भी रटने की जुरुत नहीं है इसके अंजर बिल्कुल बेसिक तरीक है तो आगे आने वाले सवालों को हम अब upcoming part के अंदर सवाल करेंगे बिल्कुल इसी तरीके से एक सवाल को सवाल करें प्लीज, लाइक, शेर, सब्सक्राइब, डिजिटल तैयारी